शुद्ध पेयजल नागरिकों का मौलिक अधिकार है। जिले के कई गांवों में पाइपलाइन का काम पूरा नहीं हुआ है, साथ ही उनकी हालत खराब है। पशुपालन, डेयरी व्यवसाय विकास, खेल और युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने जीवन प्राधिकरण के उप अभियंताओं को स्थानीय जिला परिषद सदस्यों का दौरा करने और जल्द से जल्द निरीक्षण रिपोर्ट जमा करने का निर्देश दिया है।
कलेक्ट्रेट के बचत भवन हॉल में ग्रामीण जल आपूर्ति योजना की समीक्षा बैठक की गई। जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे, कलेक्टर विमला आर, मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, एनएमसी के अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी, nagpur सुधार प्रणय अरविंद काटकर, जिला डब्ल्यू शिक्षा अध्यक्ष भारती पाटिल, जिला डब्ल्यू इस अवसर पर सदस्य अवंतिका लेकुर वाले और कुंडा राउत उपस्थित थे। कोविड महामारी के चलते कई ग्राम पंचायत पाइपलाइन के कार्य लंबित हैं। इसे धीमी गति से शुरू करने के लिए भी देखा गया है। जीवन प्राधिकरण को इस कार्य को प्राथमिकता देनी चाहिए और कार्य में तेजी लानी चाहिए। ग्रामीण क्षेत्रों के नागरिकों को स्वच्छ पानी से हम और कितने साल वंचित करते रहेंगे, इसके लिए पदाधिकारियों के साथ साथ अधिकारियों को भी सोचना और उचित योजना बनाना आवश्यक है। ग्रामीण क्षेत्रों में नागरिकों की पेयजल की समस्या का तत्काल समाधान किया जाए। साथ ही केदार ने कहा कि जिस ग्राम पंचायत को निगम उच्च दर पर पानी की आपूर्ति कर रहा है, इसके परिणाम स्वरूप शहरी उपभोक्ताओं को कम दरों पर और ग्रामीण उपभोक्ताओं को ऊंची दरों पर पानी उपलब्ध कराया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इसका समाधान निकालने के लिए शहरी विकास मंत्री एकनाथ शिंदे के परामर्श से रणनीतिक निर्णय लिया जाएगा। बोखरा ग्राम पंचायत की पाइप योजना की खराब पाइपलाइन का कार्य तत्काल किया जाए। उन्होंने सुझाव दिया कि सभी ग्राम पंचायत और जीवन प्राधिकरण के अधिकारी नल योजना के समन्वय से काम करें और नल योजना को मरम्मत के साथ स्थानांतरित करें। गांव में नल का पानी अशुद्ध होने के कारण नागरिकों को सुरक्षित पेयजल उपलब्ध करने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि पानी की जांच करने और रिपोर्ट देने के लिए एक टीम गठित करें। इस दौरान जिला पंचायत सदस्य, पंचायत समिति सदस्य और ग्राम पंचायत सरपंच ने अपने गांव की समस्याओं को मंत्री के समक्ष रखा। उन्होंने तत्काल कार्रवाई के निर्देश दिए, जांच के बाद रिपोर्ट देने के निर्देश दिए। इस समय जेपी सदस्य, पीएस सदस्य सहित सरपंच, जनप्रतिनिधि और पदाधिकारी उपस्थित थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।